हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? हम समझते हैं कि आप लोग अच्छे हैं और हम भी अच्छे हैं और ASHA KI HOPE में आप लोगों का स्वागत है। आज हम चल रहे हैं एक आ, सीमेंट का चूल्हा बनाने। बहुत दिन से प्लान था, अब समय आया है बनाने का। तो देखिए हम इसको किस प्रकार बनाते हैं। देखिए मैंने जाली रखी है, ये दरवाजे की जाली है जो दरवाजे पे लगती है। उसको मैंने बांध दिया है बीच से, तो बीच में एक ईंटा रख दिया है स्पेस के लिए। फिर मैंने ये दूसरी बाल्टी रख दी है, दो छोटी छोटी बाल्टियाँ। इसके बाद मैंने इसको जो है एक डिब्बा डाल दिया है इसके मुंह के बराबर, ताकि मुंह का स्पेस उतना रहे। और पीछे से मैं सेम वो लगा रही हूँ प्लाई, क्योंकि मैं अपने दिमाग से बना रही हूँ दोस्तों। तो देखिए हम किस प्रकार से बना रहे हैं। देखिए अब हम चार एक का मसाला लेंगे, तो चार मग्गा मग वो लेंगे मोरंग और एक मग सीमेंट लेंगे, तो चार एक का मसाला हो जाएगा। तो जब तक हम मसाला निकाल रहे हैं दोस्तों, सीमेंट जब तक हम निकाल रहे हैं तब तक आ, आप लोग हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करें और कमेंट भी करें, ताकि बताएं हम किस तरह बना रहे हैं, कैसे बना रहे हैं, कैसे बनाना चाहिए। तो अब हम मसाले को मिला रहे हैं एक साथ, तो मिलाएंगे मसाले को। दोस्तों हम पहली बार बनाने जा रहे हैं चूल्हा, तो अपने दिमाग और अपनी आइडिया से बनाएंगे। देखिए ये मैं सीमेंट भर रही हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है दोस्तों कि सीमेंट भरते समय ये फैलता जा रहा है, क्योंकि सीमेंट नीचे दबती जा रही है। तो अब दूसरी तरफ इसको मैं थोड़ा ये छोप दूंगी सीमेंट, फिर इसके बाद मैं इस पर एक प्लाई लगाऊंगी, जिसको मैं ईंटे से दबा दे रही हूँ, ताकि ये जो है सीमेंट फैल के बाहर ना आए। दूसरी तरफ भी मैं ऐसे ही कर रही हूँ दोस्तों। ऐसे करने के बाद मैं इसको भर दूँगी। भर के और चार घंटे बाद दोस्तों इसको मैं निकाल लूँगी। तो देखिए भरने के बाद चार घंटे हो गए, इसको हटा दिए चार घंटे बाद। दोस्तों इसलिए इसको हटाते हैं कि चार घंटे बाद ये थोड़ा मुलायम रहता है, शेप तो रहता है लेकिन मुलायम रहता है सीमेंट मोरंग, तो हम इसको मन चाहे जगह से हटा सकते हैं और शेप दे सकते हैं। तो वही मैंने किया है। ये हटा के मैं देखिए थोड़ा छाट रही हूँ अगल बगल से।
ताकि ये अच्छा शेप में आ जाए। तो देखिए दोस्तों, छाटने के बाद मैंने दूसरे दिन अब मैं इसको चल रही हूँ चिकना करने, इसको पूरा बनाने चल रही हूँ। तो शेप अच्छा नहीं आया है। तो देखिए नीचे दो ईंटें रखी हूँ, क्योंकि चूल्हे की ऊंचाई जितनी है उतना ही वो ईंटा रखना पड़ेगा। अब ये सरिया रख रही हूँ क्योंकि हमारे घर में बचा है दरवाजे वजे की, और मैं टाइल्स रखी हूँ, टाइल्स के ऊपर सरिया है। और चार एक का मसाला ये भी है, क्योंकि थोड़ा सा बनाई हूँ, क्योंकि थोड़ा ही बनाना है। देखिए मसाला मैं बना रही हूँ, घोल रही हूँ। मसाला को मैं बना रही हूँ, घोल रही हूँ और चूल्हे पे मैं पानी डाल रही हूँ। तो अब इस पर एक प्लाई रख रही हूँ मैं, उसी शेप का, उसी उतना ही चौड़ा। जितनी चौड़ी हमें पट्टी बना, बनानी है, उतना ही चौड़ा हमें टाइल्स रखना है। देखिए अब टाइल्स रख रही हूँ। इसके बाद दोस्तों ये है हमारे अलमारी का स्लाइड, जो अलमारी होती है दरवाज़ा खोलने बंद करने वाला, स्लाइडिंग करने वाला, उसका ये ये है निकला हुआ है, ख़राब हो गया था, दरवाजे से निकला है, तो इसको बचा है, घर में पड़ा था, तो मैं कहा इसमें किसको भी लगा दूँ ताकि थोड़ी मजबूती बनी रहे। इससे इससे काफ़ी मजबूत हो जाएगा चूल्हा हमारा। देखिए दूस, देखिए दोस्तों, दूसरे दिन ये सब मैं निकाल रही हूँ, टाइल्स ईंटें सब, ये आराम से निकल जाता है। अब मैंने मिट्टी ले रखा है, मिट्टी से इस चूल्हे का मैं शेप दूँगी, तो मिट्टी को मैं फोड़ूँगी, फोड़ के इसको बारीक कर लूँगी, फिर इसको भिगो दूँगी। देखिए दोस्तों, आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा, क्योंकि मेरा चूल्हा बनाने का आइडिया तरीका जो है हम पहली बार बना रहे हैं, और आइडिया क्या है ये भी आप कमेंट करिएगा। अब चूल्हे को मैं भिगो रही हूँ, इसको चारों तरफ से भिगो दूँगी चूल्हे को।
देखिए ये मिट्टी फूल चुकी है, इसमें मैं थोड़ा भूसा मिला रही हूँ। भूसा दोस्तों इसलिए मिलाते हैं ताकि ये दरार न पड़े, चटक न पड़े और मजबूती भी थोड़ी बनी रहे। केवल मिट्टी से करूँगी तो सूखने के बाद इसमें थोड़ी चटक आ जाएगी, दरार बन जाएगी। तो इसलिए देखिए पहले मैं नीचे चल रही हूँ अंदर के भाग में लगाने। बाहर इसलिए पहले नहीं लगाऊँगी कि अगर बन जाएगा तो नीचे नहीं लग पाएगा, इसलिए पहले मैं नीचे चल रही हूँ इसको लगाने अंदर के भाग में। और दोस्तों ये हम इतना चिकना तो कर नहीं पाए सीमेंट का, तो थोड़ा खुरदुरा है, तो इसको करने से इसके अंदर जो है मिट्टियाँ भर जाएंगी तो ये मजबूत भी हो जाएगा। और खाना बनाने में दोस्तों मिट्टी के चूल्हे का खाना अच्छा ही लगता है, तो इसमें उसका भी स्वाद आएगा। दोस्तों ये थोड़ा सा बीच में हल्का सा ऊंचा कर रहे हैं, इसलिए कि बर्तन रखने के बाद थोड़ी सी लौ निकलने की स्पेस बनी रहे, जगह बनी रहे, तभी जो बर्तन रखेंगे वो पूरा सूख पाएगा। मेरा चूल्हा देखिए तैयार हो चुका है दोस्तों। देखिए दोनों मुंह चूल्हे के ऊपर के हिस्से हो गए, नीचे का ये लकड़ी लगाने के लिए हो गया दोस्तों। दोस्तों हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करिएगा दोस्तों। दोस्तों देखिए हमारा चूल्हा तैयार हो गया है। दोस्तों सूखने देंगे इसको और अगले वीडियो में हम मिलेंगे दोस्तों। तब तक के लिए दोस्तों टाटा, अपना ख्याल रखें दोस्तों।